करनाल जीला उभोकता फोर्म ने ओयो कम्पनी के मालिक को कांड बताओ नोटिस जारी किया है इस रकम को अदा करने के लिए उभोकता फोर्म ने ओयो कम्पनी को 30 दिन का समय दिया था समय सीमा के अंदर कम्पनी ने ना तो उक्तराशी उभोकता को वापिस करी और ना ही जुर्माना दा किया समय सिमा समाप्तो जाने के बाद उभोकता रजचावला ने अपने वकील कनवदीप सिंग की मार्फ़त उभोकता फों में याचिका लगाई जिस पर संग्यान लेते हुए भोक्ता फोर्म ने कई हजार करोड की टर्न ओवर वाली ओयो कंपनी के मालिक रितेश अगरवाल तथा कंपनी के सीओ अधित्य घोश को भोक्ता फोर्म के आदेश की अभेला करने पर 9 अगस्त 2019 के लिए शो कोस नोटिस जारी करके हाजिर होने क के लिए बुलाया है कि क्यों आपके विरुत कानियोंनी कारवाई की जाए